ढोलकपुर गांव में राहुल नाम का लड़का रहा करता था जो अभी तीसरी कक्षा में पढ़ता था। उसके माता पिता की एक दुर्घटना में मृत्यु हो गई थी, इसलिए वो अपनी बूढ़ी दादी के साथ रहता था। उसकी दादी लोगों के घरों में साफ सफाई का काम करती थी, जिससे घर का गुजारा चल रहा। वे लोग गरीबी में अपना दिन काट रहे थे। इस उस दिन राहुल का बर्थडे था। राहुल की दादी काम पर चली जाती है। राहुल जब खाना खाने बैठते हैं तो एक बूढ़ी औरत आती है और वो खाना मांगती है। राहुल अपना खाना उस बूढ़ी औरत को दे देता है। उस दिन उसको बहुत भूख लगी थी। खाने की खोज में बाहर जाता है लेकिन उसको खाना नहीं मिलता। वो भूखे मार एकदम पेड़ के नीचे बैठे रो रहा था तो उसको एक आवाज आती है। वो आवाज जादुई केक के कुएं की थी। राहुल सारी बात उसको में को बताता है। कुएं में से बहुत सारे केक बाहर आ जाते हैं। राहुल केक घर ले जाता है। वो इसकी दादी गांव में केक की दुकान खोल लेते हैं। अब वो बहुत खुश थे। उनके घर का गुजारा अच्छी तरीके से हो रहा था।